राश्ट्रिय बेरोजगारी रजिस्टर की अविलंब मांग को लेकर भारतिय युवक कॉंग्रिस द्वारा यंग इंडिया के बोल 2020 नामक भाषन प्रतियोगिता कायजन किया गया उर्जवान सक्षम वा अच्छे युवक्ताओं को राश्ट्रिय मंच पर एक अउसर प्रदान करना जिसके द्वारा वे अपनी अभिव्यक्ति के माध्यम से देश की नई पीड़ी को सहभागी लोकतंत्र के मार्क पर चलने हितु प्रेरिद कर सके इस प्रकार के उपयुक्त भाषन प्रतिवागिता के जरिए भारतिय युवक्ति कॉंग्रेस देश भर के युवाओं का अउभान करती है कि आप भारत में बेरोजगारी शिर्षक पर भाषन के जरिए अपने विचार प्रस्थूत करे चैनियत प्रतिभागियों को युवक्ति की आवाजबनने का आ बेरोजगारी आज है तो इसी को देखते वे यूथ कॉंग्रेस ने एक एन आर यू घोशित किया है नाशनल रजिस्टर अफ अनिम्प्लॉइड यूओ कॉंग्रेस ने कहा है कि देश में विभाजनकारी नीतियों के खिलाफ हमें रोजगार पर चर्चा करने की जरूरत है त इस पर पुरे देश के यूओं से अपील की है कि उस पर मिस्ट कॉल करें और वो आकड़ा हम केंदर सरकार को पेश करेंगे कि एक तरफ आप हिंदू मुसल्मान और पाकिस्तान पर बात कर रहें पर देश का यूओ जो है वे रोजगारी पर बात करना चाहता है नए पत्रित किया है Google Forms के माध्यम से एंट्रीज मंगाई है अभी तक महराश्च्ट में 1200 से जादा लोगों प्लाइ किया है और इसके जिलास्तरी प्रदेश इस तरी कारेकरण होंगे अर्ट मार्च को जिलास्तरी और पंदरा मार्च को प्रदेश इस तरी कारेकरम होंगे जो लोग इसमें सम्मिलत होंगे जो इसमें अच्छे वक्ता निकल कर कहेंगे उन्हें हम दिल्ली आमंत्रित कर रहे हैं तेईस मार्च को हजारों लोगों के बीच में उन्हें बड़ा मंच दिया जाएगा बोलने का जीतने वालों को कैश प्राइस भी यूवाक होंगर इसके द् कामेरा पर्सन राशकुमार मोहड के साथ अभिशेक पांसी की रिपोर्ट इन्बी सेन्योज नागपूर